दोस्तों, आपको पता होगा कि Realme कम बजट के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन्स को लॉन्च करता है एंड बहुत ही जल्द उन्होंने अपने smartphone Realme 10, Realme 10 Pro Plus को लॉन्च किया है एंड ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए थे। उसी के देखते हुए काफ़ी सारे लोग वेट कर रहे हैं Realme 11 serese का। सो फाइनली Realme की तरफ से कंफर्म कर दिया गया है कि Realme 11 serese को कब इंडिया में लॉन्च किया जाएगा एंड किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च किया जाएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Realme 11 Pro Plus smartphone की, जिसकी काफ़ी सारी लीक्स निकल के सामने आ चुकी है। तो चलिए और अधिक समय न लेते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करें इस स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन की। जैसा कि देख सकते हैं ये फोटो लीक होकर सामने आया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि इसका डिजाइन बिल्कुल आपको Honor X40 की तरह ही देखने को मिलेगा। चेंज इतना देखने को मिलेगा कि Realme की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाएगी एंड कई सारे कलर वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगी। बाकी लुक एंड डिजाइन के मामले में बिल्कुल सेम Honor X40 की तरह होने वाली है। बात करें इस स्मार्टफोन के बाकी डिटेल्स की, तो कुछ डिटेल्स इस स्मार्टफोन के निकल के सामने आ चुकी है। इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको एक 6.7 इंच की full HD super AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसके साथ आपको एक 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। तो डिस्प्ले वाइज ये स्मार्टफोन काफी अच्छा होने वाला है। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के कैमरास की, तो Realme 11 Pro Plus smartphone में आपको 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा, जो कि OIS को सपोर्ट करेगा एंड एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलेगा एंड एक 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट कैमरे की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको इस बार 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। तो फ्रंट कैमरे के मामले में स्मार्टफोन काफी अच्छा होने वाला है। अगर बात करें बैटरी एंड चार्जिंग की, सो Realme 11 Pro Plus smartphone में आपको एक पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि आपको एक दिन का बैकअप आराम से दे देगा, जिसके साथ आपको 100 वाट का फास्ट चार्जिंग दिया गया है। ये आपके स्मार्टफोन को काफी जल्दी चार्ज कर देगा। एंड बात करें इस स्मार्टफोन के सॉफ्टवेयर की, तो इस स्मार्टफोन में आपको Realme UI 4.0 देखने को मिलेगा एंड Android 13 देखने को मिलेगा। इस स्मार्टफोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा एंड डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को मिल जाएंगे। इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस की बात करें तो Realme की तरफ से ये अभी कंफर्म नहीं किया गया, बट अनुमान ये लगाया जा रहा है कि इस स्मार्टफोन में इस बार आपको MediaTek Dimensity 7000 सीरीज का processor दिया जाएगा। सो processor वाइज भी ये स्मार्टफोन काफी अच्छा होने वाला है। बाकी इस स्मार्टफोन के लॉन्च डेट की बात करें तो ये स्मार्टफोन आपको इतना जल्दी इंडिया के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। इस स्मार्टफोन को लॉन्च होने में कम से कम चार या पांच महीने लग जाएंगे। तो ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर सितंबर के आसपास तक देखने को मिल सकता है। एंड प्राइस की बात करें तो इस स्मार्टफोन के जो बेस वेरिएंट होगा eight G B and one twenty eight G B, उसकी प्राइस आपको ट्वेंटी एट के के आसपास तक देखने को मिलेगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।